जिला परिषद की ऑफलाइन सभा का आयोजन छह महीने बाद हुआ तो सभी सदस्यों में अपने को सर्कल की समस्याओं को रखने का उत्साह था, लेकिन सभा शुरू से ही हंगामेदार रही। विपक्षी भाजपा बोलने नहीं देने का आरोप लगाकर बार-बार हंगामा करती रही। एक बार तो सत्ता पक्ष के सदस्य पर हाथ तक उठाने का आरोप लगाकर विपक्ष ने हंगामा खड़ा किया। किसी तरह सभा आगे बढ़ी तो स्कूली बच्चों को गणवेश वितरण के मुद्दे पर सत्ताधारियों ने विपक्ष को बोलने नहीं दिया और विपक्ष ने इसके बाद हंगामा करते हुए सभा त्याग कर दिया। विपक्ष भाजपा के नेता अनिल निदान और अन्य सदस्यों ने शिक्षा विभाग में खरीदी घोटाले की जांच करने वाली समिति की रिपोर्ट को बोगस बताते हुए कोर्ट में जाने की तैयारी दिखाई है। वहीं कोरोना से बचने के लिए आर्सेनिक एल्बम दवा की खरीदी के लटक जाने पर सत्ताधारियों व प्रशासन को जिम्मेदार बताते हुए जांच की मांग की। गणवेश वितरण के लिए तीन ठेकेदार कंपनियों से शाला समिति पर खरीदी करने का दबाव सभापतियों द्वारा बनाने का आरोप भी लगाया गया, जिससे सदन में हंगामा खड़ा हो गया। साढ़े चार बजे हुए हंगामे पर बोलने नहीं देने, विपक्ष की आवाज दबाने और दादागिरी करने का आरोप लगाते हुए भाजपा के सभी सदस्यों ने सभा त्याग कर दिया। अध्यक्ष रश्मि बर्वे की अध्यक्षता में हुई सभा में उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे, सभापति तापेश्वर वैद, भारती पाटिल, उज्ज्वला बुढ़ारे, नेमावली माटे, CEO Yogesh Kumbheskar, additional CEO Kamal Kishore Phutane, Pramila Jakhlekar उपस्थित थे। सभा शुरू होते ही कांग्रेस सदस्य अवंतिका लेकुरवारे ने केंद्र सरकार की तीन काले कृषि कानूनों के राज्य की महाविकास अघाड़ी सरकार द्वारा रद्द किए जाने पर अभिनंदन प्रस्ताव जिप में पारित करने की बात रखी। इस पर भाजपा नेता अनिल निदान ने इस विषय पर चर्चा की मांग रखी और यह सवाल भी दागा कि एक वर्ष में राज्य की सरकार ने किसानों के लिए क्या किया। उन्होंने कहा कि दिल्ली का आंदोलन किसानों का नहीं बल्कि दलालों के लिए किया जा रहा है। इस पर उपाध्यक्ष मनोहर कुंभारे भड़क उठे। उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र ने अडानी अंबानी के लिए यह कानून बनाया है। दोनों पक्षों के बीच आरोप प्रत्यारोप चलता रहा।
सभात्याग करण्याच्या मागचं जर कारण जर कोणतं असेल तर ज्याप्रमाणे सकाळी सभागृहाची एक वाजता सभा सुरू झाली. सभा सुरू झाल्यानंतर ज्याप्रमाणे सभागृह चालायला पाहिजे, सर्व जे सन्मान्य सदस्य असतात त्यांचे सर्व प्रश्न ऐकून घ्यायचं हे अध्यक्षांचं काम आणि कर्तव्य असते. पण आम्ही भारतीय जनता पार्टीचे जे पंधरा सदस्य आहो, ज्याप्रमाणे मी उभा झालो कोणते प्रश्न मांडण्याकरता तर त्यांचे दोन चार काँग्रेसचे सदस्य उभं व्हायचे आणि आम्हाला बोलू द्यायचे नाही किंवा मलासुद्धा बोलू द्यायचे नाही. त्यानंतर सर्व आमच्या सन्मान्य सदस्यांचे जे त्यांच्या त्यांच्या सर्कलमधले त्यांच्या त्यांच्या क्षेत्रामधले जे विषय असतात त्यांनासुद्धा अपेक्षा असते की या सभागृहामध्ये आमच्या सर्कलला न्याय मिळाला पाहिजे. जे जनतेने आम्हाला निवडून दिलं आहे त्या जनतेच्या अपेक्षेवर आम्ही खरं उतरलं पाहिजे. याकरता या सभागृहामध्ये ते आपले आपले प्रश्न घेऊन येतात आणि अध्यक्षासमोर मांडतात.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, बीसी news nagpur.